Vimarsh news पर सुनिए Fooder Scam केस का संक्षिप्त विवरण। लालू प्रसाद यादव और रविंद्र राणा को आज पशुपालन चारा घोटाला मामले में दोषी करार दिया गया। ये चारा खरीद में एक सौ बयासी करोड़ रुपए की गलत निकासी करने के इल्जाम में दिया गया फैसला है। मूल मुकदमा यही है। उन्नीस सौ छियानवे में पटना हाईकोर्ट ने 11 मार्च को CBI को निर्देश दिया था कि डोरंडा थाना रांची के कांड संख्या साठ बटा नौ छः के मामले की जांच करे। उस समय थाना ने यूएस 120 बी और आरडब्ल्यू 109, 420, 477, 478, 471, 477 ए के तहत मुकदमा किया था। आईपीसी धारा 1988 के तहत सभी मुकदमा दर्ज किया गया था। जांच के बाद 8 मई 2001 को CBI के विशेष अदालत में मुकदमा दर्ज किया गया। इसमें राजनेता, अफसर, ट्रेजरी ऑफिसर, सप्लायर और वेटरनरी डॉक्टर शामिल थे। 4200 दस्तावेज प्रस्तुत किए गए और 575 विटनेस गुजरे। 171 लोगों में से निन्यानवे लोगों पर मुकदमा चल सका, क्योंकि पहले ही 55 लोग की मृत्यु हो गई थी। आठ सरकारी साक्ष्य यानी अप्रूव बन गए थे, छह लोग भाग गए और दो ने गलती मान ली थी। जिन पर मुकदमा था उनमें से 24 लोगों को पहले से सजा हो चुकी है और अन्य 35 लोगों को तीन साल के लिए सश्रम कारावास की सजा दी गई है। दो राजनेताओं लालू प्रसाद यादव और रविंद्र राणा सहित कुल 40 लोगों के खिलाफ इस मंगलवार 15 फरवरी को दोष साबित कर दिया गया है और विशेष न्यायालय में इन्हें 21 फरवरी को सजा देने की तारीख तय कर दी है। लालू प्रसाद यादव जब भी जेल भेजे जाते हैं या उन्हें सजा दी जाती है, तब राजनीतिक तौर पर उनके बचाव में एक ही तर्क आता है कि बड़े बड़े घोटालों के दोषी तो छूट गए और लालू जी नहीं छूटे। ये न्याय प्रणाली के ऊपर आरोप के रूप में कहा जाता है। परंतु गौर करने की बात है कि पशुपालन घोटाले की वजह से जेल जाने के बावजूद लालू प्रसाद यादव जब भारत के रेल मंत्री बने तब उन्होंने कोई सबक नहीं ली। उन पर कई जगह नौकरियों के बदलने में जमीन लेने का आरोप है। लालू प्रसाद यादव ने नीतीश के साथ जब साझा किया और मंत्रिमंडल बना तो अपने दोनों बेटों के लिए खूब कमाई करने वाला कमासुत विभाग ही लिया। यही नहीं, इन पर यह आरोप था कि सरकार में रहते हुए वह अपना मॉल बनवाने के लिए सरकारी खर्चे से मॉल में मिट्टी भरवा रहे थे। हमारी राजनीति में भ्रष्टाचार के मामलों से सबक लेने की गुंजाइश घटती गई है।